Hello students, welcome back to JKSmart Lecture आज हम फिर से trigonometry के questions करने जा रहे हैं previous video में मैंने first question solve कर दिया था अब मैं second question solve करने जा रहा हूँ अगर आपको previous question में doubt है तो comment कीजिए और basically आपको जो value है sign 30 degree क्या होता है, 60 degree क्या होता है वो पता होना चाहिए अगर नहीं पता तो description में मैंने link डाला हुआ है उससे आप table जो है वो कैसे बनाते हैं वो आप बनाना सीखिए उसके बाद sums को कीजिए, easy हो जाएगा तो 10th में भी आपने थोड़ा सा किया हुआ है, इस बार थोड़ा सा और कर लीजिए जो जिपलोमा में कर रहे हैं जो प्लस वन में कर रहे हैं तो चलिए start करते हैं question है if sign a plus b is equal to 1 and cos a minus b is equal to under 3 by 2 तो हमने यह लेकर आना है, यह 2017 पंजाब state board of technical education में यह आया हुआ है तो देखते हैं और 10th में भी आता ही आता है तो sign a plus b is equal to 1 तो हमने क्या करना है, यहां पर मैंने बताया था आपको sign यहां पे है हमारा a plus b यहां पे sign है तो यहां पे भी हमें sign लेकर आना है अब कैसे लेकर आना है, मैंने बताया था, sign की value आपने देखनी है, 1 कब होती है sign की value जब 90 degree होती है, sign 90 जो है, वो 1 होता है तो यहाँ पर हम लिख देंगे sin 90 तो यह sin से sin कट जाएगा तो हमारे पात जो है A प्लस B जो है वो 90 डिगरी बन जाएगा तो यह तो हमने A निकाल लिया अब आता है B कैसे निकालेंगे तो B हमारे पात कैसे है cos A माइनस B अब हमने देखना है कि cos की value under root 3 by 2 कब होती है जैसे cos की value जो है under root 3 by 2 होती है जब cos हमारा 30 degree होता है तो cos हमारा जब 30 degree होता है तब होती है sin 30 cos 60 cos 60 sin 30 तो ऐसे represent करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो है वो cos 30 होगा तो यहाँ पर cos से cos कट जाएगा तो फिर से a-b क्या बनेगा तो a-b हमारा बन जाएगा 30 degree तो यह हमारी equation 1 है और यह हमारी equation 1 है और यह हमारी equation जो है वो 2 है तो हम इन दोनों को क्या कर देंगे फिर से add कर देंगे तो यहाँ पर हम लिख देंगे adding 1 and 2 को add करेंगे a plus b is equal to 90 degree और a minus b is equal to 30 degree अगर add करेंगे तो easy हो जाएगा 2 और 2 कितना बन जाएगा a और a कितना बन जाएगा 2a b और b कट जाएगे इन दोनों को plus करेंगे तो 120 degree आ रहेगा तो हमारा a यहां पर क्या रहेगा a रहेगा 120 degree upon 2 इसको काटेंगे तो a हमारा बन जाएगा 60 degree ऐसे हमने a निकाल लिया अब b निकालना है b b easy है हमें क्या था a plus b is equal to 90 degree मिन्स हम a की value जो है वहां put कर देंगे a हमारा क्या था 60 degree plus b is equal to 90 degree अब हमने निकालना है b तो b क्या बन जाएगा b हमारा बन जाएगा 90 degree माइनस 60 degree तो b हमारा बन जाएगा 30 degree तो a हमारा बन गया 60 degree और b हमारा बन गया 30 degree तो अब हमने चेक करना है कि सही किया है अगर गलत हो जाएगा तो हम चेक कर लेते हैं इसका चेक करने का method भी बताता हूँ जिसको हम shortcut trick बोलते हैं जो कि जो government exam की preparation कर रहे हैं उनके लिए है और आप वैसे भी चेक कर सकते हो कि कैसे यह sums ठीक है कि गलत किया है आपने तो देखते हैं तो यह अब मैं बताने जा रहा हूँ इसकी trick बट आपने trick यूज नहीं करनी बस चेक कर लेना है तो हमारे पास sign a plus b क्या था sign a plus b क्या था is equal to 1 तो यह हमने लेकर आना है तो sign यह कितना बन गया यह बन गया 60 degree plus 30 degree तो यह कितना बन गया sign 90 degree तो sign 90 degree क्या होता है one यहाँ पर भी one है और यहाँ पर भी क्या है one means one is equal to one आ गया है इसका मतलब यह ठीक है और दूसरे में put करके देख लेते हैं दूसरा क्या था cause a minus b is equal to क्या था under root 3 by 2 तो cause यहाँ पर आ रहेगा 60 degree minus 30 degree तो cause 60 degree minus 30 degree यह ऐसे आ रहेगा under root 3 by 2 तो यह cause कितना बन गया 30 degree तो अभी बताइए आप cause 30 कितना होता है under root 3 by 2 तो यह वारा left hand side right hand side के equal आ रहेगा जिससे हमें पता चल जाएगा यह हमारा sum ठीक है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like comment और share जरूर कर दीजिए और versa group join कर लीजिए comment जरूर कीजिए bye bye next video में मिलते हैं